Hello and welcome to KEE Study Point. Friends, in this video we will discuss about every man in his humour. Ben Jonson का ही प्ले है, इसको डिस्कस करेंगे। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो क्वेश्चन बन सकते हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हमने दस क्वेश्चंस लिए हैं, इससे जो एमसीक्यूज फॉर्मेट में है उनको भी डिस्कस करेंगे, साथ के साथ इसमें जो फैक्ट हैं इसकी जो समरी है वो भी डिस्कस करेंगे। यानी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो चीज़ें पूछी जा सकती हैं सभी को डिस्कस करेंगे, तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। फिफ्टीन नाइन्टी एट में ये प्ले लिखा लिखा गया था और पब्लिश्ड भी फिफ्टीन नाइन्टी एट में, यानी परफॉर्म किया गया था फिफ्टीन नाइन्टी एट में। ठीक है, Ben Johnson का प्ले है। और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ एक ये है कि इसमें क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्या ये अरिस्टोटेलियन जो यूनिटीज़ हैं प्ले को लेके जो अरिस्टोटल ने बोला था कि there must be three unities in plays, तो उसको ये फुलफिल करता है। मतलब इस प्ले में थ्री यूनिटीज़ राइटर के द्वारा कंप्लीट मतलब एक तरह से दिखाई गई हैं। ठीक है, तो पहले इसके करेक्टर्स के बारे में जान लेते हैं और फिर एक ब्रीफ समरी डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये प्ले एक ऐसा प्ले है क्योंकि कॉमेडी ऑफ ह्यूमर्स है, तो इसमें हँसी मजाक के ही जो सीन है वो सेट किए गए हैं और बहुत सारे सब प्लॉट हैं। तो जो ब्रीफ समरी है मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। इसमें एक करेक्टर है जो पहला एक्ट होता है वहाँ, उसमें नोवेल नाम का एक व्यक्ति है, उसका एक लड़का है एडवर्ड। ये आप स्क्रीन पे नाम देख पा रहे हैं, चाहे तो नोट कर सकते हैं। नोवेल नाम का एक व्यक्ति है, ये बुजुर्ग टाइप का व्यक्ति, इसका लड़का एडवर्ड जो यंग एज का है, जो पढ़ता है लंदन में रह के। इसको लगता है नोवेल को कि लड़का पढ़ रहा है, लेकिन ये लड़का पढ़ने के साथ साथ मौज मस्ती करता है। इसका एक दोस्त भी है, ये वेल ब्रेड है, आप यहाँ देख पा रहे हैं स्क्रीन में, वेल ब्रेड इसका दोस्त है और ये जॉर्ज डाउनराइट भी इसका दोस्त ही है। डाउनराइट वेल ब्रेड का मतलब हाफ ब्रदर है, यानी कजिन है एक तरह से। तो यहाँ कहानी आगे बढ़ती है, तो इसमें जो ये नोवेल है इसका एक नौकर भी है ब्रेन वॉन। ठीक है, तो ये लड़का पढ़ रहा होता है, तो इसको लगता है नोवेल को कि अच्छे से पढ़ रहा है, लेकिन एक्चुअल में ये पढ़ाई तो ऐसी ही करता है। एक लड़की है जहाँ ये पढ़ता है लंदन में रह के, ये ब्रिजेट नाम की, अभी मैं आपको स्क्रीन पे दिखाऊंगा उसका नाम। ये उससे कुछ चक्कर चलाना चाहता है, इसका उससे कुछ चक्कर चल रहा है। तो इसका जो दोस्त है वेल ब्रेड, इसको लेटर लिखता है एडवर्ड को कि यार तुम बाहर आ जाओ, मिलेंगे और मौज मस्ती करेंगे, घूमेंगे फिरेंगे। तो वो लेटर ना इसके फादर यानी नोवेल को मिल जाता है। नोवेल उसको पढ़ता है तो उसको बड़ा गुस्सा आता है कि मैं सोच रहा था मेरा लड़का तो अच्छा काम कर रहा है, पढ़ाई लिखाई कर रहा है, और ये तो मतलब कुछ और ही कर रहा है। लेकिन नोवेल क्या करता है, इसको बोलता है कि ब्रेन ब्रेन वॉन को कि तू इस लेटर को एडवर्ड का था ना तो उसी को दे दे और इसे बोलना कि तेरे पिताजी ने देखा नहीं है इसको लेटर को। तो ब्रेन वॉन जो इसमें सर्वेंट है बड़ा शातिर नौकर है, ये जाके एडवर्ड को बता देता है कि तेरे पिताजी ने देख लिया है लेटर।
अब तुझे जो करना है कर ले, ठीक है। तो एडवर्ड इसको पढ़, लेटर को पढ़ता है, बहुत हंसता है। इसमें ज़्यादातर करेक्टर हँसते रहते हैं हमेशा, क्योंकि ये कॉमेडी ऑफ ह्यूमर्स का जो कॉन्सेप्ट है उस पर काम करता है ना, तो इसमें ज़्यादातर जो बॉडीली फ्लूइड्स हैं उनको एक्सपोज करने की कोशिश की है। इसके बाद एक स्टीफन नाम का व्यक्ति है जो इसका डाउन राइट का और वेल ब्रेड के साथ ही लंदन में घूमता है, इनके साथ रहता है, इसका भी थोड़ा सा रोल है। एक करेक्टर है जस्टिस क्लीमेंट, ठीक है, ये मजिस्ट्रेट हैं, ये जस्टिस हैं, इनका छोटा सा रोल है, मैं अभी आपके साथ बताऊंगा क्या है। तो पहले सीन में लगभग यही कहानी है कि लेटर आता है एडवर्ड का, उसके दोस्त वेलब्रेड उसको लिखता है और एडवर्ड के पिताजी उसको पढ़ लेते हैं और इसका एडवर्ड को भी पता चल जाता है, लेकिन ये माइंड नहीं करता है। तो यहाँ जो नोवेल है वो फिर वो सोचता है कि यार मैं अपने लड़के को देखूंगा जाके, वहाँ पढ़ता है नहीं पढ़ता है। तो ये इस ब्रेन वॉन को इसके पीछे लगा देते हैं कि तू यार ध्यान दे मेरे बेटे पे, इसकी जासूसी एक टाइप से करने लगते हैं, खुद भी करते हैं और इसके ब्रेन वॉन को भी भेज देते हैं। लेकिन ब्रेन वॉन खुद मज़े लेता है, ये इसके साथ तो जाता है, लेकिन ये अपन डिसगाइज मतलब वेश बदल के ना, अलग अलग वेश बदल के ये भी इनकी मौज मस्ती की जो एक टोली है, डाउन राइट की, वेल ब्रेड की, एडवर्ड की, इन सब के साथ और स्टीफन की, इन सब के साथ ये भी मज़े करता है, ठीक है। अब इसमें कुछ और करेक्टर हैं, जैसे थॉमस काइटली नाम का एक व्यापारी है जो कपड़े का व्यापार करता है, ठीक है। इसके इर्द गिर्द अब बाकी जो सीन है, बाकी जो एक्ट हैं, इसी के इर्द गिर्द घूमते हैं, ठीक है। पहला सीन वो नोवेल का और उसके लड़के का है, बाकी सीन इसी के इर्द गिर्द घूमते हैं। ये थॉमस काइटली एक व्यापारी है कपड़े का, इसकी एक पत्नी है डैम काइटली, ठीक है, और इसकी एक बहन है मिस्ट्रेस ब्रिजेट। अब जो अभी मैंने बताया एडवर्ड था, वो पढ़ाई के साथ साथ इस पे फिदा है मिस्ट्रेस ब्रिजेट पे, ठीक ठीक है। तो वो इससे चक्कर चलाने के फिराक में ही रहता है हमेशा, इसलिए ज़्यादा पढ़ने में ध्यान नहीं देता है। तो ये जो थॉमस काइटली है, इसको एक और मतलब शक है कि इसकी जो वाइफ है डैम काइटली, इसका किसी और से चक्कर चल रहा है। तो ये इस दुविधा में हमेशा फंसा रहता है, ठीक है। एक सीन ये भी होता है कि ओलिवर कॉब जो है एक वाटर बियरर है, इसके साथ ये ये जो लोग हैं, ये जो ऊपर मैंने आपके साथ शेयर किए थे, स्टीफन वगैरह, वेल ब्रेड वगैरह और एडवर्ड, क्योंकि ये इस लड़की से चक्कर चलाना चाहते हैं तो ये मौका ढूंढते रहते हैं कि काइटली को गुमराह करो और जैसे ये बाहर जाए तो लड़की से मिलने के मौके ढूंढते रहो। एक्चुअल में ये जो लड़का है, अभी मैंने आपको स्क्रीन पे दिखाया था, ये वाला वेल ब्रेड, ये इसके घर में रहता है थॉमस काइटली के, ठीक है। और इसके जो दोस्त हैं जैसे एडवर्ड है, वो भी यहाँ आता जाता रहता है, ठीक है। और फिर इसका जो भाई है डाउन राइट, वो भी यहाँ आता जाता रहता है काइटली के घर पे। और फिर एक व्यक्ति है मास्टर मैथ्यू और एक कैप्टन बोवाडिल। ये जो कैप्टन बोवाडिल है, इनका भी एक सीन है, इनका क्या सीन है कि ये मैथ्यू बोलता है कि यार इससे बोबाडिल से जाके कि मुझे डाउन राइट यार धमकी देता है, क्या तुम कुछ कर सकते हो, तुम कैप्टन रहे हो आर्मी में, क्योंकि बोबाडिल बहुत लंबी लंबी हकता है कि मैं कैप्टन था, ये था, वो था। तो मैथ्यू इसको जाके बोलता है कि डाउन राइट यार मुझे धमकाता रहता है, तुम मेरी कुछ हेल्प कर दो, ठीक है। तो एक सीन इनका ये भी रहता है। अब अल्टीमेटली ये सब जो लड़के हैं, स्पेशली वेल ब्रेड, एडवर्ड वगैरह, ये इस लड़की को आ, मतलब एडवर्ड जो है, वेलवर्ड चाहता है कि एडवर्ड और ब्रिजेट की शादी हो जाए, तो ये सब खेल करते रहते हैं, काइटली को फंसाते रहते हैं, मतलब उसको गुमराह करते रहते हैं, तरह तरह की बात बनाते रहते हैं। और जो इसके मन में, थॉमस काइटली के मन में एक डिलेमा क्रिएट किया है कि यार मेरी वाइफ मुझे धोखा दे रही है, चीट कर रही है, वो भी उनके द्वारा ही मिस्चीवियस बिहेव कर करके कहीं ना कहीं क्रिएट किया गया है। इसके अलावा इसके बाद एक सीन बनता है कि जो ये है, एक और करेक्टर है, आपको मैं स्क्रीन पे दिखाता हूँ, ओलिवर कॉब। इसको ये लोग सभी जो लड़के लोग हैं, ये एडवर्ड और वेलब्रेड वगैरह डाउन राइट, इसको फुसलाते हैं और इससे बोलते हैं काइटली से कि तुम जाके उससे बोलो काइटली से कि उसको ना इसने जस्टिस ने बुलाया है, जो अभी मैंने आपको स्क्रीन पे दिखाया था, जस्टिस क्लीमेंट, उन्होंने बुलाया है। तो काइटली उनके घर जाता है कि यार मुझे जस्टिस क्यों बुला रहा है, तो वहाँ जाके इसको पता चलता है कि नहीं, जस्टिस क्लेमेंट ने तो उसको बुलाया ही नहीं है। तो फिर वापस आता है, ये भागा भागा जाता है। और ये जो इस तरह का एक्सक्यूज़ या इस तरह का जो बहाना बनाया था, इसलिए बनाया था उसने वेलब्रेड ने, ताकि जो एडवर्ड है वो इस लड़की से इसके घर पे जाके मिल सके, ठीक है। तो ये यहाँ बात कर रहा होता है इससे, फिर ये चला आता है। तो थॉमस काइटली वापस आता है, वो इससे बोलता है ओलिवर कॉब के घर जाके, अगर तूने मेरे से झूठ क्यों बोला कि तुझे जस्टिस क्लेमेंट ने बुलाया था, उसने तो नहीं बुलाया था। अब यहाँ जो ओलिवर कॉब है इसको भी डाउट हो जाता है अपनी वाइफ पे, टिव है इसकी वाइफ का नाम, कि मेरी वाइफ का भी कहीं चक्कर चल रहा है किसी और से, और स्पेशली इससे कैप्टन बोबाडिल से, ठीक है। तो ये भी इसी दुविधा में रहता है। तो ये काइटली और ओलिवर कॉब आके झगड़ा करते हैं, यहाँ बीच में ये सब लोग भी आ जाते हैं, इनमें झगड़ा होने लगता है। तो फिर ये जस्टिस के पास जाते हैं, जस्टिस क्लीमेंट के पास जाते हैं। और यहाँ बीच में एक और सीन होता है कि ये जो नौकर था, ये वाला आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ब्रेन वॉन, ये भी यहाँ वेश बदल के घूम रहा होता है। तो एक एक्ट में एक सीन ये है कि ये ना इसको स्टीफन को एक तलवार बेच देता है। स्टीफन भी एक दोस्त है इसका एडवर्ड का, वेल ब्रेड की तरह। तो ये एक तलवार ऐसी बेकार सी तलवार उठा के ले जाता है और इसको स्टीफन को बोलता है कि तलवार ले लो, बहुत अच्छी तलवार है ये। तो ये इसको रुपये पैसे दे के खरीद लेता है और देखता है कि यार वो तलवार तो ख़राब थी। तो फिर सब लोग इस पे हंसते हैं। मतलब इस तरह के सीन है जो हंसी मजाक क्रिएट करते हैं, बस ऐसा ह्यूमर क्रिएट करते हैं कि लोग हंसें, ठीक है। तो एक सीन ये भी है। इसके बाद ये जो नौकर है ब्रेन वॉन, ये एक बार वेश बदल लेता है और इससे नोवेल से जाके बोलता है कि यार मुझे नौकरी दे दो, इससे कुछ माँगता है, मेरे पास नौकरी नहीं है, जबकि एक्चुअल में ये इसका नौकर ही है, लेकिन इसके, इससे जाके मज़े लेता है, मजाक करता है कि मुझे नौकरी दे दो, मेरे पास नौकरी नहीं है। एक सीन ये भी होता है इसमें। तो इसमें बहुत सारे सब प्लॉट हैं, तो मेजर प्लॉट मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिए हैं। लास्ट में ये क्या होता है कि इसके जो ये हैं जस्टिस, जस्टिस क्लीमेंट जो मजिस्ट्रेट हैं, उनके पास जाते हैं ये सब लोग। तो ये जो जस्टिस हैं वो इन सब की बातों को सुन के देखते हैं कि यार इसमें तो कुछ मतलब मुझे लगता है कॉन्स्पिरेसी चल रही है, कोई गड़बड़ कर रहा है। तो फिर ये जो ब्रेन, ब्रेन वॉन है इनका नौकर ये आता है और ये बताता है कि ये सब चीज़ें बीच बीच में डिस्गाइज होके मैं भी कर रहा था, और एक्चुअल में ये सब जो कहानी है ये इसलिए है कि जो एडवर्ड है ना, इसकी और इसकी ब्रिजेट की शादी हो जाए, क्योंकि एडवर्ड और ब्रिजेट एक दूसरे को प्रेम करते हैं। तो लास्ट में फिर सब लोग बोलते हैं कि यार यही बात थी तो इतना नाटक क्यों कर रहे थे, और ये इन दोनों की शादी करा देते हैं और सब लोग बहुत खुश होते हैं, बहुत हँसते हैं। तो अल्टीमेटली एक स्टोरी है इसकी जिसमें बहुत सारे प्लॉट हैं। अब इस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन बन सकते हैं, उनको डिस्कस करते हैं एमसीक्यूज। पहला क्वेश्चन है who is the central character in every man in his humour. तो क्योंकि देखो नोवेल से स्टार्ट हो सकता है, लेकिन जो ज़्यादातर स्टोरी है वो काइटली पे, काइटली के आसपास घूमती है। तो इस, इन जो ऑप्शन हैं इसमें ऑप्शन ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। दूसरा, दूसरा क्वेश्चन है what year was every man in his humour first performed. Every man in his humour perform किया गया था 1598 में फर्स्ट टाइम, ठीक है, ये क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the main theme of every man in his humour. Theme क्या है इसकी? Revenge and betrayal, pursuit of power, social satire and human folly. तो ये सोशल सेटायर है, काइंड ऑफ सेटायर है, तो ऑप्शन सी यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, which theatrical, theatrical company first performed every man in his humour. इस नाटक को किसने पहली बार परफॉर्म किया था, किस कंपनी थे? तो इसका कंपनी ने, इसका नाम था द लॉर्ड चैम्बरलेन्स मैन, ठीक है। कहा जाता है शेक्सपियर ने भी इस परफॉर्मेंस में रोल प्ले किया था एज ए एक्टर, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। ऑप्शन बी यहाँ राइट आंसर है, लॉर्ड चैम्बरलेन्स कंपनी थी, इसने इस प्ले को परफॉर्म किया था 1598 में। Which character becomes consumed by jealousy in every man in his humour. सबसे ज़्यादा जेलसी किसको होती है? काइटली को होती है, ठीक है। तो यहाँ ऑप्शन सी है, क्योंकि ये मतलब अपनी वाइफ को लेके हमेशा उन लड़कों से कि वो उसके घर आ जाते हैं, उनसे चिढ़ता रहता है कि तुम मेरे घर क्यों आ जाते हो, और मेरी भी यहाँ यंग सिस्टर है, मेरी वाइफ भी है, और मेरी वाइफ ने मुझे लगता है चक्कर चला लिया है, तो वो इस उसको जलन ही होती रहती है उन सबसे।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, what literary device is often employed in every man in his humour to highlight social commentary. तो ये एक तरह से सेटायर है, तो ऑप्शन सी यहाँ राइट हो जाएगा क्योंकि ये एक सोशल सेटायर है हम बोल सकते हैं, ठीक है, तो ऑप्शन सी यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, which character in every man in, in his humour is known for his exaggerated military bravo, bravado. तो जो कैप्टन बोवाडिल है मिलिट्री में रहा था, तो ये बहुत लंबी लंबी हाँकता है, ठीक है, तो ऑप्शन सी यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, What does the term humors refer to in the context of every man in his humor? तो ह्यूमर्स जो टर्म है इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब bodily fluids believed to influence temperament. Option D right answer हो जाएगा। ये तो कॉमेडी ऑफ ह्यूमर्स पे मैंने एक वीडियो बना रखा है, वहाँ आप डिटेल में समझ सकते हैं, आपको चैनल पे सर्च करेंगे मिल जाएगा। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, who is the clever servant character in every man in his humour who manipulate situations for his own benefit. तो जो नौकर कौन है जो बार-बार सिचुएशन को मैनिपुलेट करता है, तो ब्रेन वॉन है। ऑप्शन डी है राइट आंसर हो जाएगा। तो ये पॉसिबल क्वेश्चन है जो इस प्ले से पूछे जा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। Thank you.